Is something जहाँ पे बहुत पैसा कमाया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल मेरा चैनल है, अगर उसके ऊपर मैं आज एड जो होती है वो एक्टिवेट कर दूं, किसी को आइडिया है मैं कितना कमा सकता हूँ? बहुत मतलब क्या होता है? What do we mean by बहुत? साल का 40 से 50 लाख रुपए। वो अलग बात है कि मेरा इंटरेस्ट नहीं है। तो moment you start doing something perfectly तो सक्सेस अपने आप मिलनी शुरू हो जाती है।
गाइस, आपने जो थंबनेल देखा है ये वीडियो ठीक उसी बारे में है। इसमें Sandeep maheshwari जी के YouTube सीक्रेट टिप्स के बारे में विस्तार से समझाया गया है। ये कुछ मिनट्स का वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, शायद आज आपकी लाइफ चेंज हो जाए। एक सेशन के दौरान Sandeep maheshwari जी ने YouTube career और अर्निंग्स के बारे में कुछ टिप्स और जानकारी देते हुए बताया था कि YouTube से लॉट्स ऑफ लॉट्स ऑफ earning की जा सकती है। उन्होंने खुद अपने बारे में बताया था कि अगर वो अपने YouTube चैनल का मोनेटाइजेशन ऑन कर दें तो वह खुद YouTube से हर साल 40 से 50 लाख रुपए कमा सकते हैं। बट ये उनका पर्सनल व्यू है कि उन्हें YouTube earning में इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि वह YouTube पर बिल्कुल फ्री सेवा भाव से काम करना चाहते हैं। हम आपको बता दें कि Sandeep maheshwari जी एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन भी हैं। दोस्तों, सभी के माइंड में कन्फ्यूज़न बना रहता है कि क्या सच में YouTube से पैसा आते हैं? तो हाँ, ये सच है, YouTube से earning होती है। YouTube एक जेन्युइन platform है जो गूगल का एक प्रोडक्ट है। यहाँ लोग जो वीडियोस अपलोड करते हैं, गूगल उन पर एड्स दिखाता है, जिनके गूगल पैसे लेता है। अब इन एड्स से जो भी earning होती है उसका कुछ हिस्सा गूगल रखता है और बाकी का पैसा यूट्यूबर्स को मिलता है। लोग लाखों रुपया YouTube से कमा रहे हैं। मुझे भी YouTube से कुछ earning होती है। YouTube से कितनी earning होती है गाइस, इसके लिए कुछ बातें वेरी करती हैं, जैसे आपका चैनल या वीडियो किस बारे में है, मतलब आपकी ऑडियंस जो आपकी वीडियो देख रही है वो किस तरह की है। दूसरा, आपका वीडियो कहाँ देखा जा रहा है, किस सिटी किस देश में देखा जा रहा है। एक अनुमान के अनुसार जो लगभग बिल्कुल सही है कि अगर आपके चैनल पर 1000 व्यूज़ एक दिन में आते हैं तो आपको लगभग एक डॉलर के आसपास की earning होती है। गाइस, जब आप सक्सेसफुल हो जाते हैं तो आपके एक एक वीडियोस पर एक दिन में हज़ारों हज़ारों व्यूज़ आते हैं। तो यहाँ स्कोप बहुत है, आप सोच सकते हैं कि आप यहाँ कितना कमा सकते हैं। YouTube से earning होने में कितना समय लगता है? जब आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम यानी 2.5 लाख मिनट का वॉच टाइम कंप्लीट हो जाता है तो आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा और आपकी earning होना स्टार्ट हो जाएगी। इसके लिए आपको सिर्फ कुछ महीने लगातार कड़ी मेहनत करनी पड़ती है। मेरे अनुसार एक नए यूट्यूबर्स को लगभग 3 से 6 महीने तक का समय लग सकता है। चैनल शुरू करने से पहले आपको एक नीश चुनना ज़रूरी होता है कि आपका चैनल किस बारे में होना चाहिए और आप में क्या एक्सपर्टीज़ है, आप लोगों को क्या अच्छा बता सकते हैं, उन्हें क्या अच्छी जानकारी दे सकते हैं। ये सोचकर कभी नीश मत सेलेक्ट कीजिएगा कि किस नीश में ज़्यादा प्रॉफिट है, क्योंकि बाज़ार में सभी तरह की शॉप होती हैं, कपड़े की, जूते की, इलेक्ट्रॉनिक की, ज्वेलर्स की इत्यादि। अगर सब प्रॉफिट की तरफ जाते हैं तो बाज़ार में सिर्फ एक ही तरह की शॉप हुआ करती। पैसा ज़रूरी है, बट इसको आप सेकंड पायदान पर रखिए। फर्स्ट पायदान पर आप अपना कंटेंट रखिए कि आप लोगों को जो जानकारी दे रहे हैं वो वैल्यूएबल है या नहीं, तभी लोग आपसे जुड़ेंगे, आपके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, जिससे आपको ज़्यादा व्यूज़ आएंगे और आपकी अर्निंग भी ज़्यादा होगी। दोस्तों, वीडियो डालने में हमारा कुछ खर्चा तो होता नहीं है, इसलिए बिना रुके बिना थके लगातार अच्छी अच्छी वैल्यूएबल वीडियोस डालते रहना चाहिए। शुरुआत में थोड़ा मुश्किल होगा, पर ये आपका स्ट्रगल होता है। आपको वीडियोस डालते रहना और सीखते रहना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि कुछ हो नहीं रहा है, दस वीडियो डाल दिए और व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। हो सकता है आपका ग्यारहवां वीडियो वायरल हो जाए। दोस्तों, रात तो रात कुछ नहीं होता। शुरुआत में हर महीने दस वीडियो डालने का प्रयास कीजिएगा। कम से कम हर हफ्ते एक या दो वीडियो तो ज़रूर ही डालिएगा। दोस्तों, शुरुआत में आप बहुत कुछ पहली बार कर रहे होते हैं। शुरुआत में आप बहुत सारी चीज़ें पहली बार सीखते हैं और गलतियां करते हैं, बट इसके बाद आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। और जब आप एक्सपर्ट हो जाते हैं तो सक्सेस आपके पीछे पीछे आती है। मीन्स काबिल बनिए, काबिलियत खुद आपके पीछे आएगी। गाइस, इस वीडियो से आपको कुछ वैल्यू मिली हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दें। इससे आपको नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Please like and share this video. Thanks for watching and appreciate your time.